मित्रो दिल्ली के अंदर 1731 अनधिकृत कॉलोनिया थी 2015 में मोदी जी ने केजरिवाल को पत्र लिखा कि आप उसका नक्सा दे दिजे लिस्ट दे दिजे डिमार्केशन कर दिजे हम इसको अधिकृत करेंगे उन्हों का दो साल लगेंगे 17 में फिर से मोदी जी ने पत्र लिख दिया कि भई फिर लाओ भई दो साल हो गए लाओ कि और दो साल लगेंगे 19 आ गई इस पार मोदी जी ने पत्र लिखने की गलती नहीं करी भारत सरकार ने सेटेलाइट से सर्वे करकर अनधिकृत कॉलोनिय को अधिकृत करने का काम कर दिया 50 लात लोग डिली की 50 लात की जंदा 731, 1731 अनधिकृत कॉलोनिय में रहने वाले लोग आज अपने घर का माली खोने के गवरव के साथ जी रहे हैं मित्रों ये लोग एक लाग दो लाग जो का वो टेक्स देने के लिए तैयार थे मोदी जी ने रजिस्ट्रे भी 500 रुपिया या 1000 रुपिया लेकर उनको अपना घर दे दिया है और मैं आज सारे अब अधिकृत कॉलोनियों में रहने वाले 50 लाग लोगों को कहने वाला हूँ कि एक बार कमल फुल की सरकार बना दो आपका घटर, पानी, बागी चाफ, पुस्तकाले, मंदीर और आपके वहाँ एक छोटा सा बच्चों के देखने के लिए का थिये डर भी ये भारतिये जनता पार्टी की सरकार बना दो ये सारी सुविदा एक पर आपका अधिकार, ये कॉंग्रेस पार्टी और आप पार्टी सालों से बीस साल से ये अधिकार को रोक कर बैटी जी, आपने 303 सिटों के साथ हमारे साथ MPO को पूरे बहुमत से जिता कर भेद दिया, मुधी जी ने अनधिकृत कोलोनियों को अध पार्टी के कारण धेर सारी जुगिया है, सारी जुगियों को जहां जुगि है, वही मकान देने का वादा मोदी जी ने किया है, इसका सर्वे भी चालू हो गया है, और मैं कहने आयो हम केजरी वाल नहीं है इनहरेंद्र मोदी है वाईया, जो कहते है, वो करते हैं, और मोदी है तो, मित्रो मोदी जी ने वादा किया है, कि जहां जुगि है, वहाँ दो कमरों का पक्का मकान सब को मिलना वाला है मैं आस्वस्त करना चाहता हूँ जुगी जोपड़ी वालों को कि आपके भी अच्छे दिन आने वाले